दोस्तों, आपके पॉपुलर डिमांड पे आज हम एक हिंदी मीडियम का बहुत ही ज़बरदस्त आंसर लेके आए हैं और जो कि इकोनॉमिक्स के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे है। झारखंड में होता क्या है, 80% जो स्टूडेंट हैं उनका नंबर इकोनॉमिक्स में बिलो 100 रहता है। तो देखिए इस क्वेश्चन में कैसे क्वेश्चन को डील किया गया है और ये जिनका आंसर है वो सेवन टू टेन जेपीएससी में इंटरव्यू तक पहुंची थी और इस बार भी उनका मेंस का एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया है और होपफुली इस बार जो है वो बहुत बढ़िया रैंक के साथ क्वालिफाई करेंगी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। मुद्रास्फीति जो है, इन्फ्लेशन, ये होता क्या है, इसके प्रभावों की, ठीक है, कीवर्ड पकड़ना है, इम्पैक्ट को बताना है। साथ ही साथ भारत सरकार जो है इसको कंट्रोल करने के लिए क्या-क्या कदम उठाए हैं, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि क्वेश्चन के कीवर्ड को देखते हुए उसको चार पार्ट में बांटा जाता है। उसका इंट्रोडक्शन, भूमिका, फिर बॉडी, फिर जो डिमांड है उसका, और वे फॉरवर्ड लिख के फिर कंक्लूजन। तो चलिए देखते हैं कैसे इन्होंने स्टार्ट किया है। और इकोनॉमिक्स में इनका लास्ट टाइम भी बहुत बढ़िया जो है नंबर रहा 120 के आसपास, और इस बार भी जो है इकोनॉमिक्स इनका बहुत अच्छा गया है। तो भोजन, उर्वरक और ईंधन संकट अर्थव्यवस्था को तबाह करने वाला है। यह बहुत सारे लाभ को ख़त्म करने जा रहा है जो महामारी से पहले किए गए थे। कुल मिलाकर वर्तमान स्थिति को एक नई समस्या मिल गई है। वह समस्या और कुछ नहीं बल्कि घरेलू अर्थव्यवस्थाओं में बढ़ती मुद्रास्फीति है। जैसे कि जो क्वेश्चन पूछा गया है ना, उसको सीधे उस पर नहीं आना, उसके पहले कुछ जो करंट का चीज़ है या फिर इकोनॉमिक सर्वे का कुछ डेटा है, सरकार का कुछ डेटा है, वो पहले आपको लिखना है, उसके बाद मुद्दे को डील करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे इन्फ्लेशन को डिफाइन किया गया है, लेकिन उसके पहले जो है एक ज़बरदस्त इंट्रोडक्शन डाला गया है। उस समय डब्ल्यूटीओ का बारहवां बैठक हुआ था और ये आंसर जो है 2022 का है। डब्ल्यूटीओ के बारहवें मंत्री स्तरीय बैठक में मुद्रास्फीति के वैश्विक प्रभाव को उजागर करते हुए भारतीय पक्ष की ओर से उपयुक्त व्यक्त रखे गए हैं, ठीक है। उसके बाद इतना जब बता दिए तब फिर जो है डिफाइन किया गया है। किसी भी अर्थव्यवस्था की ऐसी स्थिति है जब वस्तु के मूल्य में वृद्धि तथा मुद्रा के मूल्य में गिरावट होती है। देखिए, चीज़ों का दाम बढ़ता है और जो करेंसी है उसका दाम घटता है। सरल शब्दों में इसे महंगाई कहते हैं। वर्तमान में जहां पूर्ण विश्व इससे त्रस्त है, अमेरिका, ब्रिटेन में चार दशकों में सर्वाधिक, वहीं भारत भी इससे अछूता नहीं है और ये डेटा दिया गया है।
जून 2022 में इन्फ्लेशन जो है इतना रहा। और साथ ही साथ जैसे मैं कहता हूँ कि हर सब्जेक्ट का अपना एक रंग होता है, तो देखिए कितने बढ़िया तरीके से वो बोलते हैं ना कि क्यों ऐसा है कि इकोनॉमिक्स में 80 परसेंट लोगों को जो है हंड्रेड से कम जो है मतलब मार्क्स मिलता है, क्योंकि ना ही वो डायग्राम डालते हैं ना ही जो है डेटा डालते हैं, निबंध लिख देते हैं, तो कहाँ से मिलेगा। तो देखिए कैसे जो है 2018-19 में 3.4 परसेंट, फिर ये बढ़ा 4.8, 20-21 में 6.2, इस हिसाब से जो है इसको दिखाया गया है, ठीक है। और कहाँ से लिया गया ये भी आपको बताना ज़रूरी है, तो इकोनॉमिक सर्वे से लिया गया है। तो ये आपका जो है फर्स्ट पेज इंट्रोडक्शन का हो गया। उसके बाद इतना करने के बाद जो है अब इन्फ्लेशन जो है वो कितने प्रकार का होता है, तो उसका दो बेसिस दिया गया है। एक आपका रेट के आधार पे, ठीक है, आ, आपका जो है रेंगती हुई, घूमती हुई, गैलोपिंग और हाइपर मुद्रास्फीति, ठीक है, जिसमें आपका जो रेंगता हुआ है ये तो चलिए ठीक ठाक है, चलता हुआ थोड़ा डेंजर है, गैलोपिंग बहुत डेंजर है, और हाइपर इन्फ्लेशन तो कहना ही नहीं है। और कारण के आधार पे आप बात करेंगे, ठीक है, तो डिमांड, डिमांड पुल, मांग जनित मुद्रास्फीति, ठीक है। दूसरा हो गया कॉस्ट पुश, पूर्ति आ, आ, मतलब आपका पूर्ति जनित मुद्रास्फीति, और फिर लागत, उसमें मतलब महंगा आपको काफ़ी पड़ रहा है। यहाँ पे और भी चीज़ बताया गया है कि स्टैगफ्लेशन क्या होता है कि जब इन्फ्लेशन हाई हो और बेरोजगारी भी हाई हो, ठीक है। और यहाँ पे लगातार तिमाही नागर मतलब डेटा यहाँ पे दिया गया है। तो ये सेकेंड पेज में आपको बता दिया गया। अब इसको इंडिया में मेजर कैसे करते हैं इन्फ्लेशन को, यहाँ पे दिखाया गया है कि महंगाई को मापने हेतु देखिए कितने अच्छे से बोले ना कि चीज़ें जो हैं आपको पता है, लेकिन आप प्रेजेंट कैसे कर रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डब्ल्यू पी आई थोक मूल्य सूचकांक और सी पी आई जो दो मेन इंडिकेटर है जो भारत में इस्तेमाल होता है उसको यहाँ पे दिखाया गया है। और थोक व्यवसाय द्वारा बेची जाने वाली वस्तुओं की कीमतों में परिवर्तन को मापता है और ये उपभोक्ता उपयोगी वस्तु है और सेवाओं की कीमतों में परिवर्तन मापता है। ये चार प्रकार का होता है। C P I I W, ठीक है, इंडस्ट्रियल वर्कर वाला, इसका बेस ईयर 2016 हो गया है। सी आई सी पी आई कृषि मजदूर, एग्रीकल्चर लेबरर, ग्रामीण मजदूर और कंबाइंड, ये सब का नीचे वाले का बेस ईयर 2012 है, ऊपर का 2016 है।
और डब्ल्यूपीआई में क्या है कि सर्विस सेक्टर इंक्लूड नहीं होता है। बोलते हैं ना कि पूरे विश्व में जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन भारत अभी भी, हालांकि अब आरबीआई जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 2016 से ही कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का इस्तेमाल कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसको टारगेट दिया जा रहा है। और बताएं ना आपको कि जो थोक मूल्य सूचकांक है इसमें जो सर्विस सेक्टर है जिसका जीडीपी में सबसे ज़्यादा योगदान है वो इंक्लूडेड नहीं है, जबकि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में ये शामिल होता है। इसलिए इंडिया दोनों का अब इस्तेमाल कर रहा है और लंबे समय तक इंडिया डब्ल्यूपीआई का ही इस्तेमाल करता था। फिर बहुत से स्कॉलर्स, इकोनॉमिस्ट ने इस चीज़ को दर्शाया, तो अब भारत दोनों का इस्तेमाल करता है। और आरबीआई खासकर अपना जो इन्फ्लेशन टारगेटिंग है, जो महंगाई को रोकने के लिए है, उसमें इस्तेमाल करता है सीपीआई का। अब देखिए ये हो गया फर्स्ट पार्ट। अब कारण देखिए, वो जो बोलते हैं ना कि फ्लो चार्ट कैसे दिखाना है, डायग्राम कैसे दिखाना है, तो मेरे को नहीं लगता कि इससे अच्छा तरीका हो सकता है। तो देखिए क्या-क्या कारण दिखाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय कारण, ठीक है, यूएस जो है अपना फेडरल बैंक का ब्याज बढ़ाया है, एफडीआई एफपीआई जो है वो घटा है, इसके चलते हो रहा है, है ना। पहले क्या था कि जो अमेरिका है उसके यहाँ भी मंदी छाई हुई थी, तो जो इन्वेस्टर्स हैं वो भारत में इन्वेस्ट कर रहे थे, लेकिन जैसे जैसे अमेरिका जो है वो मंदी से उभरा तो यहाँ पे जो फॉरेन पोर्ट इन्वेस्टर्स हैं, एफडीआई है, वो उधर शिफ्ट होने लगा। करों में वृद्धि, ठीक है, कोविड के मध्य केंद्र उत्पाद शुल्क बढ़े, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़े, ठीक है। और यहाँ पे और भी हम डाल सकते हैं, आ, मतलब जैसे उस समय तो चालू नहीं हुआ था, इधर दिया गया है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे है। यूक्रेन युद्ध हो गया वैश्विक में, अंतर्राष्ट्रीय कारण में इसको जो है इस साइड में दिखा सकते हैं, ठीक है। इंडोनेशिया का जो है पाम तेल वाला चीज़ हो गया। उसके बाद कोविड भी एक रीजन रहा, मनी सप्लाई का बढ़ना, घाटे का बजट अपनाना, ठीक है, ये सब जो है रीजन दिया गया है, कारण बता दिए गए। उसके बाद मुद्रास्फीति के प्रभाव, इसका इम्पैक्ट क्या होता है, तो प्रभाव जो है जनरली लोग केवल निगेटिव ही दिखाते हैं, लेकिन जो लोग अच्छे से पढ़े उनको पता है कि कोई भी चीज़ का प्रभाव क्या होता है, पॉजिटिव भी होता है और निगेटिव भी होता है। तो सकारात्मक प्रभाव क्या है, जैसे कि आपका क्रीपिंग इन्फ्लेशन, जब बहुत हाई इन्फ्लेशन नहीं है तो वो उसके लिए पॉजिटिव माना जाता है। फिर देखिए कितने बढ़िया तरीके से जो है यहाँ पे दिखाया गया है, समान प्रभाव, ऋणी को लाभ, निवेश बढ़ता है, बचत बढ़ता है, प्रोडक्शन बढ़ता है, जीडीपी बढ़ता है, ठीक है, उत्पादन को बढ़ावा मिलता है। लेकिन शॉर्ट टर्म मतलब महंगाई रहता है ना, तो वो इकोनॉमी के लिए मतलब डिमांड बढ़ता है तो सप्लाई बढ़ाना है, सप्लाई बढ़ाना है तो आपको रोजगार बढ़ाना होगा, ठीक है। तो ये सब शॉर्ट टर्म में बहुत सही रहता है, बेरोजगारी में कमी होती है। लेकिन अगर वो रेंगती हुई मुद्रास्फीति नहीं है और महंगाई लंबे समय तक बनी है तो फिर तो वो बहुत दिक्कत की बात है, ठीक है। उसके बाद जो गवर्नमेंट जॉब में है उनका तो चलिए ठीक है, उनको डीए मिलेगा अपना, लेकिन जो गवर्नमेंट जॉब में नहीं है, इनफॉर्मल सेक्टर में है, उनको चीज़ें जब महंगी हो जाएंगी तो जेब से ज़्यादा खर्च होगा, ठीक है। उसके बाद ये समावेशी विकास में बाधक बनेगा। अब जब महंगाई ज़्यादा है तो सरकार को अपने तरफ से जो है वेलफेयर, मतलब मेजर, जैसे कोविड आ गया तो सरकार को अपने साइड से जो है जो फूड सिक्योरिटी है उसको बढ़ाना पड़ा, जो हेल्थ एक्सपेंडिचर उसको बढ़ाना पड़ा, ठीक है। जीडीपी ग्रोथ कम होगा, मतलब सब चीज़ को जो है निर्यात में कमी होगा, आयात महंगे हो जाएंगे। इम्पैक्ट कितने अच्छे तरीके से फिर दिखाया गया है, ऐसे ही नहीं जो है 120 के आसपास जो है इनका नंबर रहा था सेवन टू टेन जेपीएससी में, और ऐसे ही नहीं आ, मतलब इंटरव्यू कॉल हो गया था, और इस बार जो है फाइनल होने का भी बहुत हाई चांस है, क्योंकि इसी हिसाब से आंसर जो है या इनफैक्ट इससे भी बेहतर आंसर जो है इन्होंने लिखा है। तो जीडीपी ग्रोथ रेट में कमी होना, आयात जनित मुद्रास्फीति, है ना, क्योंकि जब तेल का दाम महंगा होगा, है ना, इंपोर्टेड, ये बहुत करंट में ये चीज़ चला था, आयात जनित मुद्रास्फीति, वही चीज़ है कि इकोनॉमिक्स में मार्क्स क्यों नहीं उठता है, क्योंकि आप बस किताब को फॉलो करके लिख देते हैं, जो करंट में चीज़ें चल रही हैं उसको आप बताते ही नहीं हैं, और वहीं पे मार खा जाते हैं, वहीं पे आपका नंबर जो है चालीस में सोलह सत्रह रह जाता है, और आप चौबीस पच्चीस छब्बीस जो गोल्डन फिगर है उसको आप अटेन नहीं कर पाते हैं, ठीक है। फिर F D I F P I जो है मतलब उसमें कमी आई, आय की असमानता, आयात महंगे हुए, राजकोषीय घाटा घाटा बढ़ा, ठीक है। अतः मुद्रास्फीति के तमाम दुष्परिणामों को देखते हुए सरकार द्वारा राजकोषीय नीति के तहत आरबीआई ने मौद्रिक नीति के तहत कई कदम उठाए हैं, ठीक है। आप जानते हैं कि कंट्रोल करने का दोनों चीज़ है, और उस समय चूंकि कोविड बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा था, तो देखिए पहले आपको बताया गया है मौद्रिक उपाय, मॉनिटरी जो है क्या मेजर्स लिए गए हैं। और ख़ास बात यह है कि जैसे मैंने बताया कि इन्फ्लेशन जो है दो टाइप का होता है, एक आपका डिमांड पुल होता है, कॉस्ट पुश होता है, ठीक है। तो जो सप्लाई साइड वाला रहेगा ना, प्रोडक्शन उतना नहीं हो पा रहा है, तो सप्लाई साइड वाला में वो उतना इम्पैक्ट नहीं करेगा, लेकिन जो डिमांड वाला है वहाँ पे ये काम करेगा। जैसे सरकार जो है ना वो बेसिक प्राइसेस बढ़ा दी या एक्स्ट्रा फिस्कल स्टिमुलस दी या टैक्स में कटौती कर दी। कारण हम लोग अलग अलग देखे थे ना कि क्या कारण है महंगाई के, ठीक है, क्या कारण है महंगाई के, उसमें हम लोग देखे थे। तो जैसे सरकार जो है वो टैक्स में कमी कर दी या फिर जो है आपका फिस्कल स्टिमुलस दे दी, उससे भी जो है बढ़ता है।
जैसे सेवन पे आया था उस समय सरकारी में तो उसमें बढ़ा था। तो जब मान लीजिए ये उसके पैसा बहुत ज़्यादा मार्केट में आ गया है, पैसा जब बहुत ज़्यादा मार्केट में आ गया तो वहाँ आरबीआई क्या करता है, वहाँ पे आरबीआई करता है आपको सीआरआर, मतलब ये आरबीआई जो है वो तुम्हारा मतलब एसएलआर, बैंक रेट, ये सब जो है बढ़ा देता है, महंगा कर देता है। उसके चलते बैंक उसको पास करता है। तो जो मौद्रिक उपाय है उसमें ध्यान ये रखना है कि वो आपको डिमांड वाले चीज़ में मतलब उस समय कारगर साबित होगा। और यहाँ पे देखिए कोविड से पूर्व और कोविड के पश्चात को भी दिखाया गया, क्यों नहीं मतलब 40 में 26 नंबर 27 नंबर क्यों नहीं मिला होगा। मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम हो गया एक, जैसे अभी बताया कि आरबीआई को 2016 से ही inflation targeting four plus minus two का रेंज दिया जा रहा है। मार्केट स्टेबलाइजेशन फंड, ठीक है, और कोविड के मध्य और पश्चात क्या क्या कदम उठाए गए वो यहाँ पे बताया गया है। जो मैंने आपको बताया कि पहली बार आरबीआई को जो है 2016 में उर्जित पटेल कमेटी के रिकमेंडेशन पे जो है टारगेट दिया गया इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का, वो यहाँ पे दिखाया गया है। हालिया उपाय, अभी रिसेंट में क्या किया गया है, मुद्रा के मूल्य में गिरावट को देखते हुए कंपनियों की विदेशों से कर्ज लेने की सीमा में बढ़ोतरी की गई है, इससे भुगतान संतुलन ठीक रहेगा। फिर रेपो रेट को जो है क्या बढ़ाया गया है, ये सब बताया गया है। फिर राजकोषीय उपाय, ठीक है, ये दोनों में काम करता है। जो आरबीआई वाला है वो केवल डिमांड साइड में, क्योंकि आरबीआई जो है वो प्रोडक्शन कैसे बढ़ा सकता है किसानों का, वो तो मुमकिन नहीं है, वो फिस्कल पॉलिसी के दौरान। अब इसमें भी देखिए कोविड का, क्योंकि मैंने आपको बताया उस समय कोविड काफ़ी चर्चे में रहा था, तो कोविड के पूर्व जो है एफआरबीएम हो गया, मिनिमम सपोर्ट प्राइस हो गया, प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव हो गया, ठीक है। इकोनॉमिक्स में ऐसे ही नंबर नहीं उठता है, बहुत मेहनत चाहिए, बहुत मेहनत चाहिए, और तब जाके आपको मतलब बात बनेगी। प्राइस स्टेबलाइजेशन फंड हो गया, ओपन मार्केट ऑपरेशन हो गया, ये सब चीज़ों को दिया गया है। F R B M act 2003 था, फिर उसको 2017 में भी लाया गया। सारे स्कीम्स के बारे में यहाँ पे बताया गया है। और तब उस साल का बजट, उसमें ग्रीन फंड जारी किया गया, उसको बताया गया। चुनौतियाँ क्या है, ठीक है, जैसे मैंने बताया जो एमपीसी है उसका लक्ष्य पूरा नहीं हो पाया, जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ी है। यूएन ने बताया है कि दो 2023 में जो भारत की आबादी वो सबसे सर्वाधिक हो गई। फिर करप्शन है, राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी है, इन्वायरमेंटल मैटर्स है। देखिए कितने अच्छे तरीके से जो है यहाँ पे चैलेंजेस को बताया गया है। फिर आगे की राह, आर्थिक सर्वेक्षण में निहित त्वरित दृष्टिकोण, अजाइल अप्रोच अपनाया जाए, अधिक मुनाफा प्राप्त कंपनियों पर विंडफॉल टैक्स लगाया जाए, योजनाओं का राजनीतिक इच्छा शक्ति, प्रशासकीय कुशलता के साथ क्रियान्वयन, पूंजीगत व्यय को बढ़ावा, ना कि राजस्व व्यय को, ठीक है। मतलब गवर्नमेंट क्या करती थी कि जैसे आप जानते हैं एक्सपेंडिचर दो टाइप का होता है, रेवेन्यू और कैपिटल, ठीक है। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में आपका क्या आता है, सैलरी, सब्सिडी, पेंशन, ग्रांट, और कैपिटल में एसेट, ये सब चीज़ रहता है। तो गवर्नमेंट मतलब 90% गवर्नमेंट का खर्च जो है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर पर रहता और कैपिटल पे कम। लेकिन कोविड आने के बाद सरकार का जो है नींद खुला है। अभी देखने को क्या मिला कि सरकार जो है पूंजीगत व्यय पे बढ़ावा दे रही है, उस चीज़ को लिखा गया है। उसके बाद जो रेबरी कल्चर है उसको छोड़ा जाना चाहिए, बहुत ही ज़बरदस्त पॉइंट है। आत्मनिर्भर भारत तथा पीएम गति शक्ति पीएलआई को बढ़ावा देना, डिजिटलीकरण, डिजिटलीकरण पे, उसके बाद डीबीटी, जेम आदि को प्रोत्साहन। फिर फाइनली जो है यहाँ पे कंक्लूजन। वर्तमान में भारत जहाँ एक और पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था, एसडीजी लक्ष्य आदि जैसे अनगणित महत्वाकांक्षी लक्ष्यों को प्राप्ति की दिशा में अग्रसर है, वही मुद्रास्फीति ने इस इन लक्ष्यों की प्राप्ति के मार्ग में बाधा का कार्य किया है। यदि सरकार इन सरकार ने इसके नियंत्रण हेतु उल्लेखनीय कदम उठाए हैं, किंतु मुद्रास्फीति का वास्तविक समाधान आत्मनिर्भरता में निहित है। अतः उत्पादन और उत्पादकता में वृद्धि दर करके हम न केवल आयात जनित मुद्रास्फीति व कई विभीषिकाओं यथा गरीबी, बेरोजगारी आदि से मुक्ति पा सकेंगे, अपितु आज़ादी का सवा वर्ष भारत एक विकसित राष्ट्र के रूप में मना सकेगा। अब बताइए क्यों नहीं इनको 25 plus marks out of 40, ठीक है, मिलना चाहिए। इतने बढ़िया तरीके से जो है आप देख ही सकते हैं। पहले जो है क्वेश्चन तीन पार्ट में डिवाइडेड है, तो पहले इंट्रोडक्शन में क्या होता है इन्फ्लेशन, क्या चल रहा है उसके बारे में थोड़ा जानकारी देके फिर इन्फ्लेशन को डिफाइन किया गया, फ्लो चार्ट के थ्रू जो इसको बताया गया, कितना प्रकार होता है वो बताया गया, कैसे मापते हैं वो बताया गया, कारण क्या क्या है वो बताया गया, उसके बाद इम्पैक्ट क्या है, पॉजिटिव इम्पैक्ट, निगेटिव इम्पैक्ट, और प्रेजेंटेशन देखिए, बोलते हैं ना कि क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों ज़बरदस्त होना चाहिए। फिर उपाय क्या क्या है, दोनों उपाय हैं। स्टार्टिंग में ही बता दिया गया कि जो आपको मॉनेटरी पॉलिसी है ये केवल डिमांड वाला में काम करेगा, सप्लाई वाले में नहीं काम करेगा, क्या क्या स्टेप लिए गए वो सब बताया गया। फिर आपका फिस्कल पॉलिसी, चुनौतियां, आगे की राह, आगे की राह देखिए कितना सुंदर से बताया गया है, और फिर फाइनली कंक्लूजन। तो जाहिर सी बात है इतना बढ़िया आंसर प्लस इतना बढ़िया प्रेजेंटेशन, हैंडराइटिंग भी अच्छा, तो 28, 29 ऐसा मार्क्स मतलब मिलना ही मिलना है यारो। तो उम्मीद है दोस्तों आपको इस आंसर से आइडिया लगा होगा कि कैसे जो है इकोनॉमिक्स में बढ़िया नंबर लिया जाता है।